आज हम बताएंगे वही वचन का दूसरा भाग तो या इसका परिवर्तन कैसे होता है दो तक आपको बताए थे तीसरा है आकारांत को छोड़ कर से सभी पुलिंग संग्या सब्दों के एक वचन तथा बहवचन एक समान होते हैं इन से पहले कोई संख्या लगा कर इनके वचन बनाए जाते हैं जैसे एक कप, तीन पत्र, दो गुरू, दस ब्रिक्च, चार कप इस तरह से पहले संख्या वाची सब्द लगा कर बनाए जाते हैं चार है जिन इस्तिरी लिंग शब्दों के अंत में या होता है या होता है उनमें या के उपर चंद बिंद लगा देते हैं जैसे गुडिया है तो गुडिया कर देते हैं या पर चंद बिंदी लगा देते हैं चिडिया चिडिया तो पज़वा है पर सरगों अर्थात कारक चिन्हों के साथ आकारांत तथा उकारांत सब्दों के बहवचन बनाने के लिए उनके अंत में ओ तथा इकारांत वा इकारांत सब्दों के अंत में यो जोड़ देते हैं छटा है सभी अकारांत इस्तिरी लिंग सब्दों के अंत में ए जोड़ देते हैं जोड़ देने पर उनके बहवचन बन जाते हैं जैसे वारता है वारताएं, लता है लताएं, सत्वा है संबोधन में सभी पुलिंग एवं इस्तिरिलिंग सब्दों के बहवचन रूपों में अंतिम स्वर के अस्थान पर ओ हो जाता है जैसे कवी, कवियों पिता, पिताओं, बह, बह, बहु, बहुँओं अठवा है किसी के प्रति, सम्मान, आदर, बड़पन, सिष्टता, आधि को प्रदर्शित करने के लिए हम एक बचन के अस्थान पर बहुचन का प्रियोग करते हैं जैसे मेरे पिताजी बीमार हैं, अब यहाँ पिताजी को सम्मानित करने के लिए बहुचन हैं का प्रियोग करते हैं अब नवा है द्रव्य सूचक जा दिवाचक संग्याओं का प्रियोग प्रायह एक बचन में ही किया जाता हैं जैसे तेल, घी, जल, दूद, इनकी कोई काउंटिंग होती नहीं, यह द्रव्य वाचक हैं, तो इनका एक बचन में ही प्रियोग होता है दस्वा है, लोग, होट, होस, बाल, प्राण, पोश्व, हस्ताक्षर, अक्षत, दर्शन आदिश सब्दों का प्रियोग सदयव वह बचन में किया जाता है एक बचन के लिए इनके पहले एक जोड़ा जाता है जैसे मेरा एक बाल सफेद हो गया उसे अगर बाल सफेद हो गया, तो नहीं ठीक, अगर एक बाल सफेद है तो उसका नाम ले लेंगे कि एक बाल सफेद हो गया मेरे बाल सभेद हो गए, अब ये बहुवचन हो जाएगा, एक बाल सभेद हो गए तो एक लगा देंगे, इस तरह से ये हम वचन का परिवर्टन करते हैं, यह क्लास फेप्थ, सेवन, एट, नाइन, टेन के लिए उप्योगी है, समझेंगे, इससे आपको ज्ञान मिलेगा, अन्य बाद, आगे हम फिर बताएंगे, फो नाए तक हैं,